हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। काफ़ी सारे ऑनर को ये दिक्कत हो रहा है, उनके dog से, उनके dog के body से बहुत सारा स्मेल आ रहा है, यानी कि dog के body se badbu aa रहा है और साथ ही साथ उसके मुंह से भी आ रहा है। तो उस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए कि जो ये dog का दिक्कत है वो सही हो जाए। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को पूरा इन्फॉर्मेशन मैं डिटेल में बताने वाला हूँ कि dog के body से अगर स्मेल आ रहा है और मुंह से आ रहा है तो आप लोग उसे कैसे सही कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और अच्छी होने वाली है आप सभी के लिए, तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो dog के muh se smell आने के पीछे बहुत सारा रीज़न हो सकता है, जिनमें से सबसे पहला है कि अगर dog के पेट में कोई दिक्कत है तो उस टाइम पर भी उसके मुंह से काफ़ी स्मेल आएगा। पेट के अंदर क्या दिक्कत हो सकता है, जैसे अगर आपके dog के अंदर वॉर्म्स हैं, यानी कि पेट के अंदर कीड़े हैं, तो उस कंडीशन में भी आपके dog से स्मेल आएगा। तो उसके लिए उसका आप लोग ट्रीटमेंट कर सकते हैं। वो आप लोग कैसे करेंगे चलिए उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो उसके लिए आपको उसका डिवॉर्मिंग कराना होगा, यानी कि डिवॉर्मिंग का मतलब ये है जो कि पेट के कीड़े होते हैं उन्हें मारना हम लोग डिवॉर्मिंग बोलते हैं। डिवॉर्मिंग कराने के लिए आपको सिंपली करना क्या है, जो बड़े dog हैं उनके लिए टैबलेट आता है, तो आप लोग कोई से भी अच्छे ब्रांड का मेडिसिन दे सकते हैं। उसके लिए मैं वीडियो भी बना चुका हूँ, यहाँ पर भी बता देता हूँ। जैसे ड्रोंटाल प्लस दे सकते हैं, इजी पेट का दे सकते हैं, काफ़ी बढ़िया होगा। वेट के हिसाब से दिया जाता है तो आप लोग दे सकते हैं। छोटे पपी हैं तो सिरप दिया जाता है वेट के हिसाब से। और इसे आप लोग जब भी दें खाली पेट दें। और डिवॉर्मिंग का मेडिसिन आप लोग शाम को यानी कि रात को दे सकते हैं, काफ़ी बढ़िया होगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं खिलाना है और खाली पेट देना है, काफ़ी बढ़िया रहेगा। साथ ही आप लोग जब भी डिवॉर्मिंग का मेडिसिन दे रहे हैं तो नज़दीकी वेटनरी जो आपके डॉक्टर हैं उनसे एक बार आप लोग कंसल्ट करके तो ही दीजिए। तो पहला काम आप लोग डिवॉर्मिंग करा लीजिए, उसके बाद आपको काफ़ी बढ़िया बेनिफिट मिलने वाला है। जो स्मेल का दिक्कत है वो तो चला ही जाएगा। इसके अलावा आपके dog का अच्छा ग्रोथ होगा, काफ़ी हैवी आपका dog होगा, हर चीज़ उसका बढ़िया होगा, बहुत ही बढ़िया बेनिफिट है। तो आप लोग डिवॉर्मिंग करा लीजिए। इसके बाद अगर डिवॉर्मिंग के बाद भी दिक्कत आ रहा है, आपके dog से स्मेल आ रहा है, तो आप लोग उसे फ्रूट या फिर वेजिटेबल देना स्टार्ट करें, काफ़ी बढ़िया होता है, अच्छा बेनिफिट होता है इसका। फ्रूट में जैसे मैंगो, वाटरमेलन, बहुत सारे फ्रूट हैं जो कि आप लोग दे सकते हैं, इस पर वीडियो भी बन चुका है। वेजिटेबल में कैरेट वगैरह दे सकते हैं, काफ़ी बढ़िया रहेगा। डायरेक्ट आप लोग दे सकते हैं। वेजिटेबल जो है उसे थोड़ा सा बॉईल करके दे सकते हैं, बढ़िया रहेगा। इसके अलावा एक और चीज़ आपको बता रहा हूँ जो कि अगर आप लोग देते हैं तो बहुत ही बढ़िया बेनिफिट मिलेगा और जो स्मेल का दिक्कत है मुंह से वो काफ़ी दूर हो जाएगा। तो वो ये है, आपको उसे धनिया देना है। आपको इजीली मिल जाता है धनिया, आप लोग उसे दे सकते हैं।
बहुत सारे डॉग नहीं खाते हैं तो जो उसका फेवरेट फूड है उसके साथ में भी आप लोग थोड़ा सा ऐड करके दे सकते हैं, काफ़ी बढ़िया होगा। डायरेक्ट खा रहा है तो डायरेक्ट भी दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोग पहले दीजिए। कभी-कभी क्या होता है अपने आप ही डॉग में ये जो दिक्कत है आ जाता है, यानी कि स्मेल का दिक्कत आ जाता है मुँह से, तो उस कंडीशन में ये सारी चीज़ें आप लोग दे सकते हैं जिससे आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा अपने डॉग का आप लोग रेगुलर ब्रशिंग कीजिए, काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर आप लोग उसका ब्रशिंग नहीं करते हैं तो आप लोग कितना भी उसका ट्रीटमेंट करा लें कोई बेनिफिट नहीं होने वाला, यानी कि स्मेल आएगा ही। तो अगर रेगुलर नहीं कर पा रहे हैं आप लोग तो दो से तीन दिन के बाद आप लोग कर सकते हैं, बढ़िया रहेगा। इसके अलावा मार्केट में बहुत सारा लिक्विड भी आता है जो कि उसके तीत पर आप लोग लगा सकते हैं, जिससे उसका जो तीत है वो साफ़ हो जाएगा और दिक्कत नहीं होगा। तो ये भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। डॉग को अगर आप लोग अच्छे तरीके से साफ़ सुथरा रखेंगे तो ऐसा दिक्कत होगा ही नहीं। तो आप लोग उसका अच्छे तरीके से केयर करें, उसको साफ़ सुथरा रखें और दिक्कत आपको नहीं होगा। अब चलिए बात करते हैं कि बॉडी से अगर स्मेल आ रहा है तो उस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए। तो देखिए इसके पीछे भी कई सारा रीज़न है। अगर आप लोग उसे टाइम पर उसका बात नहीं कराते हैं, यानी कि नहलाते नहीं हैं, तो दिक्कत तो होगा ही, यानी कि स्मेल आएगा। तो आपको टाइम से उसका बात कराना है, यानी कि हफ्ते में एक बार आप लोग उसे नहला सकते हैं। हर संडे को आप लोग फिक्स कर लीजिए, आप लोग उसको नहलाइए, काफ़ी बढ़िया रहेगा। ज़्यादा गर्मी है तो आप लोग दो बार भी हफ्ते में नहला सकते हैं, एक बार शैम्पू से और एक बार बिना शैम्पू से भी। अगर नहलाते हैं तो ऐसा दिक्कत आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा डॉग में, क्योंकि अगर आप लोग डॉग को गंदा रखते हैं तो डॉग कहीं पर भी बैठता है, यहाँ वहाँ रहता है तो वो गंदा होता है, तो स्मेल तो करेगा ही। तो आप लोग नहलाइए, बढ़िया मेडिकेटेड शैम्पू से आप लोग उसे नहलाइए, बढ़िया बेनिफिट मिलेगा। ध्यान रहे आपको डॉग वाला शैम्पू ही यूज़ करना है, जो बढ़िया मेडिकेटेड होता है वही आप लोग यूज़ करिए। ह्यूमन वाला जो हम लोग लगाते हैं उससे आप लोग नहलाते हैं तो बहुत सारा डॉग में दिक्कत हो सकता है, जैसे हेयर फॉल का, स्किन में भी दिक्कत हो जाता है। तो ऐसा आप लोग मत करिए, आप लोग डॉग के लिए जो शैम्पू आता है वही यूज़ करिए। साथ ही साथ काफ़ी बार क्या होता है कि अगर बड़े बाल वाला जो आपका डॉग है वो है तो बालों के अंदर कभी चोट लग जाता है या फिर कोई दिक्कत हो जाता है तो उससे भी स्मेल आना स्टार्ट हो जाता है। तो आप लोग कभी-कभी बाल वगैरह हटा करके इसको देखिए कि कहीं स्किन में कोई दिक्कत तो नहीं है या फिर चोट वगैरह तो नहीं लगा है। तो इस तरीके से आप लोग चेक कर सकते हैं और जो मैं बता रहा हूँ उस तरीके से आप लोग नहला सकते हैं, बढ़िया बेनिफिट मिलेगा। एक तरीका आपको और बता रहा हूँ, जब आप लोग डॉग को नहलाते हैं उसके बाद आप लोग अपने डॉग के बॉडी पर, उसके बालों पर आप लोग कोकोनट ऑयल अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि कोकोनट ऑयल अगर आप लोग लगाते हैं तो जो स्मेल का दिक्कत है वो ख़त्म हो जाता है। तो उससे आप लोग इजीली लगा सकते हैं पूरे बॉडी में, काफ़ी बढ़िया रहेगा। अब देखिए कई बार क्या होता है, जब आप लोग अपने डॉग को खेलने के लिए बाहर ले जाते हैं पार्क वगैरह में, तो वहाँ पर क्या होता है, डॉग बहुत ज़्यादा खेलता है, ऐसी जगह पर भी चला जाता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदगी है, तो उस टाइम पर उसके पैरों में बहुत ज़्यादा मिट्टी वगैरह फिर गंदगी लग जाता है और आप लोग वैसे ही अपने घर के अंदर उसे ला देते हैं तो उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा स्मेल होता है डॉग के अंदर से, जहाँ पर भी वो गंदगी जगह पर गया है तो वही स्मेल आपके डॉग में आता है। तो आप लोग सोचते हैं उसके पूरे बॉडी से स्मेल आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। जहाँ जहाँ पर पैरों पर वो गया होगा वहीं से स्मेल आ रहा है। तो आप लोग जब भी पार्क वगैरह से लाएँ, थोड़ा बहुत आप लोग उसे साफ़ सुथरा कर सकते हैं, जिससे ये दिक्कत नहीं होगा आपके डॉग में। इसके अलावा उसके जो नेल्स होते हैं उसे भी आप लोग टाइम पर काट कर रखिए, ज़्यादा बड़े नहीं होने चाहिए, तो काफ़ी बढ़िया रहता है। साथ ही साथ एक चीज़ आप ये भी ध्यान में रखिए, उसके जो ईयर है उसके कान के नीचे गंदगी बहुत ज़्यादा होता है, तो उसे भी आप लोग साफ़ रखिए। इसे कपड़े से आप लोग साफ़ करके रख सकते हैं, काफ़ी अच्छा रहता है। आगे एक चीज़ और बता रहा हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। काफ़ी बार क्या होता है कि डॉग क्या करता है, अभी गर्मी का टाइम है तो उस टाइम पर उसे बहुत ज़्यादा गर्मी लगता है और जहाँ पर भी पानी वगैरह गिरा है वहीं पर जाकर बैठता है, तो वहाँ पर आप लोग उसे मत बैठने दीजिए, क्योंकि वहाँ पर बैठता है तो बहुत सारा दिक्कत डॉग में हो सकता है, स्किन का भी दिक्कत हो सकता है, इसके अलावा हेयर फॉल का भी दिक्कत हो सकता है और जो स्मेल है वो तो आएगा ही। तो ये भी एक कारण है, आप लोग ऐसी जगह पर मत बैठने दें जहाँ पर पानी गिरा है या फिर मिट्टी गीला है, तो उस जगह पर भी आप लोग मत बैठने दीजिए। ऐसे आप लोग बचाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बेनिफिट रहेगा। अगर डॉग में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, अगर बहुत ज़्यादा अगर आपको लग रहा है कि स्मेल ज़्यादा आ रहा है माउथ से या फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत आपको लग रहा है, तो आप लोग अपने नज़दीकी जो डॉक्टर है उनसे आप लोग कंसल्ट करके उसका ट्रीटमेंट करा सकते हैं। अगर कोई दिक्कत होगा तो वो बता देंगे। इसके अलावा एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, अगर स्किन में कोई दिक्कत है, कोई भी इन्फेक्शन हुआ है, कोई भी दिक्कत हुआ है तो उससे भी स्मेल आता है, उसका भी चांस होता है आने का। तो देखिएगा आप लोग की स्किन में कोई दिक्कत तो नहीं है, तो ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा। तो अच्छी तरीके से आप लोग अपने डॉग को मेंटेन रखिए, अच्छे तरीके से उसका केयर करिए, टाइम से उसे नहलाइए, तो ऐसा दिक्कत आपको कम दिखेगा। और जो जो मैं बताया उस तरीके से आप लोग सारी चीज़ें फॉलो करिए। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।